तो दोस्तों फाइनली बॉलीवुड के दबंग खान की आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि Tiger3 को लेकर यह खबर हम लोगों के सामने आने लगी है कि भाई ये फिल्म बहुत जल्दी ही फ्लोर पर जाने वाली है। यानी कि भैया इस फिल्म को लेकर तो मैंने आपको कई सारी जानकारियां दी है, लेकिन आज मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि भाई इस फिल्म का कब, कहां और कैसे शूटिंग शुरू होगा और भाई इस फिल्म की आखिरी शेड्यूल कहां जाकर पूरी होगी। तो भैया क्या है ये रिपोर्ट, चलिए मैं आपको बताता हूं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लिख रहा हूं और एक खास रिपोर्ट जो कि जुड़ी हुई है बॉलीवुड के इस सदी के रियल मेगा स्टार यानी कि दबंग खान Salman Khan से और भाई Katrina Kaif से। तो दोस्तों आपको तो पता ही है कि Tiger3 को लेकर अब घंटियां बजने लगी है कि भाई बहुत जल्दी ही ये फिल्म फ्लोर पर जाने वाली है। यानी भैया हाल फिलहाल में ही ये खबर हम लोगों के सामने आ गई है कि भैया फाइनली टोटली Salman Khan ने Antim द फाइनल ट्रूथ का काम कंप्लीट कर लिया। यानी कि भैया उनका जो पैच वर्क था वो भी कंप्लीट कर लिया गया उनके सॉन्ग के साथ। यानी कि भैया उनके ऊपर में हाल फिलहाल में ही एक सॉन्ग फिल्माया गया भाई क्या, यानी भैया हाल फिलहाल में ही उनकी इस फिल्म को लेकर एक सॉन्ग फिल्माया गया जिसका नाम बताया जा रहा भाई का बर्थडे। और भाई इस खबर के साथ ही यह खबर हम लोगों के सामने आ गई कि भैया दबंग खान ने अपनी फिल्म यानी कि Antim द फाइनल ट्रूथ का काम कंप्लीट कर लिया। यानी कि भैया अविनाश जो है वो अपने अगले मिशन के लिए तैयार हैं। लेकिन भाई जोया को लेकर क्या खबरें आ रही हैं, तो भैया जोया को लेकर यह खबर सामने आ रही है कि वो अभी भी एक मिशन में फंसी हुई है उदयपुर में। यानी कि भैया इन दिनों Katrina Kaif अपनी आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि भूत पुलिस की शूटिंग में काफी व्यस्त हैं उदयपुर में। और भाई वो इस फिल्म का काम कंप्लीट करने के बाद ही टाइगर के टीम के साथ जुड़ेंगी। यानी कि खबरों की माने तो भैया इन दिनों दबंग खान अपने मोस्ट कंट्रोवर्शियल टेलीविजन शो यानी कि बिग बॉस का काम समेटना चाहते हैं और उसके साथ ही भैया उधर जोया भी यानी कि भैया Katrina Kaif भी अपनी आने वाली उस फिल्म यानी कि भूत पुलिस का काम भी कंप्लीट करना चाहती है। और उसी के बीच में ये खबर भी तो हम लोगों के सामने आ चुकी है कि भैया दबंग खान को इसी महीने में काम पूरा करना है। किसका, तो भैया Pathan का। यानी कि भैया Pathan में जो Salman Khan का कैमियो वाला किरदार है, यानी कि भैया जो टाइगर के लुक में नजर आएंगे वो Pathan में, वो भैया इसी महीने में उनको कंप्लीट करना है। और उसके बाद भाई Salman Khan अपने फिल्म यानी कि Tiger3 का पहला शेड्यूल शुरू करेंगे यूएई में, यानी कि भैया दुबई में ही इस फिल्म का पहला शेड्यूल शुरू होगा और उसके बाद शुरू हो जाएगी टाइगर की गाथा, यानी कि Tiger3 की गाथा शुरू होगी यहां से। उसके बाद ये गाथा आगे बढ़ेगी इस्तांबुल में और उसके बाद अंत में इस फिल्म का जो आखिरी शेड्यूल पूरा होगा वो जाकर होगा टर्की में। यानी कि भैया इस फिल्म को लेकर ये खबर हम लोगों के सामने आ चुकी है कि भैया इस फिल्म की शूटिंग 3 लोकेशन पर होने वाली है, यानी कि भैया यूएई, उसके बाद इस्तांबुल और उसके बाद टर्की। यानी कि भैया इन तीनों देशों में इस फिल्म की शूटिंग होगी। और फाइनली दबंग खान इस फिल्म का काम पूरा कंप्लीट करने के बाद ही वापस इंडिया आएंगे। यानी कि अगर भैया बीच में दबंग खान अगर किसी काम के लिए वापस इंडिया आ सकते हैं तो वो उनकी आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि राधे your most wanted भाई के प्रमोशन के लिए वो इंडिया आ सकते हैं। लेकिन इस पर अभी तक कोई अपडेट हम लोगों के सामने नहीं आया। लेकिन हाँ, Tiger3 को लेकर यह बात बताई जा रही है कि भैया दबंग खान भी चाहते हैं कि वो इस फिल्म का काम थ्रू आउट कंप्लीट करके ही वापस इंडिया आए। दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि भाई Tiger3 को तो हम लोग 2022 में देखेंगे, लेकिन भैया टाइगर की झलक हमें Pathan में ही देखने को मिल जाएगी कब? तो भाई 2021 में ही। और क्या 2021 का कनेक्शन 2022 से होने वाला है? यानी कि भैया Pathan की ही कहानी क्या आगे बढ़ने वाली है? भैया आगे जाकर इस पर कुछ भी खबर हम लोगों के सामने आएगा उसके बाद मैं ये स्पॉइलर आप लोगों के सामने रखूंगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।